साथियों, Andaman Nicobar द्वीप समूह ने भारत की आजादी के आंदोलन को ताकत दी है। आत्मनिर्भर भारत के लिए, नए भारत की रक्षा, सुरक्षा और समृद्धि के लिए भी Andaman Nicobar की व्यापक भूमिका है। इसी को समझते हुए 2017 में ही आइलैंड डेवलपमेंट एजेंसी का गठन किया गया था, जिसमें सभी महत्वपूर्ण स्टेक होल्डर्स को शामिल किया गया। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट स्कीम्स के इस पूरे क्षेत्र में एमएसएमईज और दूसरे उद्योगों को प्रोत्साहित किया जा रहा है। ये हमारे देश का सौभाग्य है कि हमारे पास अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग चीजें हैं जिनको हम विकसित कर सकते हैं। जैसे Andaman और Nicobar में से सी फूड हो, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हो, कोकोनट बेस्ड प्रोडक्ट्स हो, इनसे जुड़े उद्योगों को हम बल देने वाले हैं। Andaman और Nicobar के 12 आइलैंड्स का चयन किया गया है, जहां हाई इंपैक्ट प्रोजेक्ट का विस्तार किया जाएगा। साथियों, ब्लू इकोनॉमी के लिहाज से, ट्रेड के लिहाज से Andaman और Nicobar स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर है। ये Chennai पोर्ट, कोलकाता पोर्ट और बांग्लादेश के मोंगला पोर्ट सहित कई पोर्ट से बहुत कॉम्पिटिटिव डिस्टेंस पर स्थित है। समंदर के जरिए माल ढुलाई का काम तेज गति घट रहा है। ऐसे में गहरे पानी की सुविधा वाला प्रस्तावित ट्रांसशिपमेंट हब Andaman और Nicobar को वैश्विक समुद्री व्यापार का प्रमुख केंद्र बना देगा। आने वाले समय में Andaman Nicobar ब्लू इकोनॉमी का पोर्ट, मैरीटाइम और स्टार्टअप के हब के रूप में विकसित होने वाला है।